तो दोस्तों, अगर ऑयली snacks खा खा के बोर हो गए हैं तो चलिए आज बनाते हैं तवा snacks मतलब तवा चिप्स, जिन्हें हम तवे पर ही भून के तैयार करेंगे बिना ऑयल के। तो दोस्तों, BHARTIYA MSALA TADKA किचन में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं तवा चिप्स। तो वही तवा चिप्स बनाने के लिए हमने लिए हैं थोड़े से बड़े साइज में पाँच आलू। चलिए इनको फटाफट छील लेते हैं और हो सके तो थोड़े से बड़े साइज के ही आलू यूज करें चिप्स बनाने के लिए। थोड़े बढ़िया से बड़े बड़े चिप्स बन करके तैयार होते हैं। और देखिए, आलू छीलने से पहले हमने इन्हें एक बार पानी से अच्छे से साफ़ कर लिया था। और ये देखिए, छीलने के बाद एक बार पानी से हमने इन्हें साफ़ कर लिया है बढ़िया से। ये देखिए, और अब हमें क्या करना है, इनके बनाने हैं चिप्स। तो ये हमने मशीन ली है, इसमें देखिए दो तरह के मतलब इसमें प्लेट्स है। एक तो ये है जिससे बहुत पतले चिप्स बनेंगे। ये देखिए, इस तरह से इसको हम इसमें लगा देते हैं, मतलब बहुत ही आराम से इस मशीन से चिप्स बन जाते हैं। और एक ये प्लेट है, इसे थोड़े से मतलब मोटे चिप्स बनेंगे, हमें मोटे नहीं बनाने हैं, पतले चिप्स बनाएँगे। और ये देखिए, इसमें आलू को हम फंसाएँगे, इससे क्या होगा कि हमारे हाथ में ब्लेड नहीं लगेगा, इसलिए हम इसका यूज कर रहे हैं। ये देखिए, अब फटाफट इससे बनकर के चिप्स मतलब तैयार भी हो जाते हैं। बहुत ही बढ़िया, मतलब एक ही साइज के सारे चिप्स बन के तैयार होते हैं। और पतले चिप्स हम इसलिए बना रहे हैं जिससे कि तवे पे बढ़िया से जल्दी जल्दी भुन करके तैयार हो जाएं, क्योंकि अगर मोटे चिप्स हम बनाएंगे ना मोटी वाली प्लेट से, तो तवे पर भुनने में थोड़ा सा टाइम लेंगे। लेकिन हमें फटाफट भाई बना करके तैयार करने हैं चिप्स, क्योंकि बच्चे और बड़े सभी को बहुत ही मतलब पसंद आते हैं चिप्स, क्योंकि बिना ऑयल के भाई कोई चीज़ मिल रही है बढ़िया सी क्रंची। और ये देखिए कितना बढ़िया चिप्स हमारा मतलब निकल के तैयार हुआ है। तो भाई ये देखिए, चिप्स तो हमने काट के कर लिए तैयार। और बढ़िया से देखिए एक ही साइज में पतले पतले चिप्स हमने काटे हैं। तो भाई चलिए फटाफट चिप्स को अच्छे से पानी से साफ भी कर लेते हैं। करीब दो बार हम चिप्स को पानी से अच्छी तरह से साफ करेंगे। और ये देखिए, दो बार पानी से अच्छी तरह से साफ करने के बाद इसका पानी हमने निकाल के अलग कर दिया है। और चलिए अभी फटाफट भाई गैस को ऑन कर लेते हैं और चिप्स बनाना करते हैं स्टार्ट, मतलब बॉइल्ड करना स्टार्ट करते हैं। तो चलिए पानी एक जग देखिए हम इसमें ऐड कर रहे हैं भगोने में, और साथ में हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक और दो चम्मच मतलब दो टीस्पून हम इसमें ऐड कर रहे हैं ऑयल। ऑयल इसलिए ऐड कर रहे हैं जिससे कि चिप्स जब बॉयल्ड हों तो एक साथ चिपके ना। तो चलिए अभी इसे हम हल्का सा गर्म होने देते हैं।
और ये देखिए, पानी थोड़ा सा गर्म हो चुका है, इसमें देखिए हल्के हल्के बबल्स भी बनने लगे हैं। चलिए फटाफट हम इसमें डाल देते हैं चिप्स। ये देखिए, गए भगोने में हमारे चिप्स बॉइल्ड होने के लिए। चलिए अभी क्या करते हैं, चम्मच से इसे हम देखिए चला देते हैं। बस पानी के साथ अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है। और ये देखिए बढ़िया से जब एक मिनट ही लगेगा मतलब ज़्यादा से ज़्यादा, और हाई फ्लेम पे ही हमें बॉईल करने, एक बात का ध्यान रखिएगा, चिप्स हमें धीमी आंच पे नहीं बॉईल करने, हाई फ्लेम पे बॉईल करने। और एक मिनट में ही देखिए हल्के से बॉयल्ड हो गए और बहुत इन्हें हमें बॉयल्ड नहीं करना, इस बात का भी ध्यान रखें, चिप्स को हमें गलाना नहीं है। और जब नाखून से चिप्स को इस तरह से कट करेंगे ना तो हल्का सा कच्चेपन का आपको फील होगा कि चिप्स हल्का सा कच्चा है। बस इसी स्टेज तक हमें चिप्स को बॉयल्ड करना है। और ये देखिए, स्ट्रेनर में डाल के हमने चिप्स का जो पानी था सारा अलग कर दिया है। और अभी हम भाई चिप्स को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे मतलब एक से दो मिनट तक इन्हें हम हल्का ठंडा होने देंगे, क्योंकि तभी भाई हम इन्हें तवे पर फ्राई करेंगे, क्योंकि ऐसे गरम-गरम छुएंगे ना हाथ जल जाएंगे, तो थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तो चलिए भाई दो मिनट हो चुका है, तवे को फटाफट कर लेते हैं हल्का सा चिकना। तो देखिए ब्रश से हम इस पर हल्का घी लगा रहे हैं, आप चाहें तो ऑयल या बटर जो भी आपकी इच्छा हो वो आप इस पर लगा करके हल्का सा तवे को कर लें चिकना। और फ्लेम को हमने एकदम लो रखा हुआ है क्योंकि नॉन स्टिक तवा है, बहुत जल्दी गर्म हो जाता है। अगर लोहे का तवा आप यूज कर रहे हैं तो थोड़ा सा तेज ही आंच रखें। और अब फटाफट चिप्स को हम रख देंगे तवे पर और धीमी धीमी आंच पे इन्हें देखिए एक साइड से लाल होने देंगे। तो जब इस तरह से हल्के से लाल हो जाए ना चिप्स तो इन्हें पलट कर दूसरी तरफ से भी सेक देंगे। और इसके ऊपर हमने घी नहीं लगाया है, ऊपर साइड में आप चाहें तो हल्का सा लगा सकते हैं, लेकिन हमने नहीं लगाया है। और इन्हें पलटने के बाद भी दूसरे साइड से हम कुछ देर के लिए सेकने देंगे और एकदम धीमी आंच पे। और ये देखिए चिप्स हमारे बढ़िया से भुन गए, मतलब छूने पे ही लग रहे हैं, बहुत ही क्रंची। इन्हें हम क्या करेंगे, फटाफट थोड़ा सा मतलब एक साइड कर लेंगे। और जो तवे की बची हुई खाली जगह है ना, वहाँ पे हम चिप्स और रख देंगे, जिससे कि वो भी फटाफट भाई सिक करके तैयार हो जाए। देखिए इसमें जो भी चिप्स बहुत क्रंची है उसे हम प्लेट में उठा करके अलग कर ले रहे हैं। कुछ चिप्स देखिए एक आधे हल्के से नमी है जिसमें उन्हें हमने तवे में साइड पे रख दिया है। और ये भी देखिए कुछ ही देर में फटाफट क्रंची हो गए, तो इन्हें भी हमने निकालिया अलग प्लेट में। तो ये लीजिए भाई हमारे चिप्स बढ़िया से बनकर के तैयार हैं। इन्हें हाथ से तोड़ के अभी आपको दिखाते हैं। ये देखिए मतलब कितना बढ़िया क्रंची, कितना Crispy chips बनकर के तैयार हुआ है, बिना ऑयल के ही, मतलब इतना बढ़िया लाजवाब चिप्स बनकर के तैयार हुआ है। और क्या ही चाहिए, मतलब इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए हम इस पर थोड़ा सा लगा रहे हैं चाट मसाला। आप चाहें तो इस पर थोड़ा सा जलजीरा भी लगा सकते हैं, उसका भी टेस्ट चाट मसाला से मिलता ही जुलता होता है। तो जलजीरा या चाट मसाला जो भी आपको पसंद हो आप इस पर थोड़ा सा मतलब छिड़क दें।
तो चलिए बढ़िया से हमारे भाई चिप्स बनकर के तैयार हैं। उसे हम चाट मसाला जो हमने लगाया हुआ है इसे हम बढ़िया से चिप्स के साथ मिक्स कर देते हैं। और इससे क्रंची चिप्स भाई और कोई तो हो ही नहीं सकते मतलब बढ़िया से बच्चों के लिए बहुत हेल्दी food है। मतलब इतना अच्छा snacks है जिसमें एक भी बूंद ऑयल की नहीं है। मतलब ऑयल तो ना के बराबर ही लगा है, जो हमने घी लगाया बहुत हल्का हल्का ब्रश से बस एक बार तवे पर लगाया था, उसके बाद हमने लगाया भी नहीं। और बिना ऑयल बिना घी के ही हमारे बढ़िया से क्रंची चिप्स बनकर के तैयार हैं। तो भाई वीडियो देखने के लिए सभी को दिल से धन्यवाद।